आल राइट, Realme 10 Pro Plus 5G इस स्मार्टफोन को मैं पिछले 10 दिनों से यूज़ कर रहा हूँ और काफी तरीके से इसकी जो टेस्टिंग है, वो हमने कम्पीट कर लिया है और हमारी टेस्टिंग काफी हाड होती है क्योंकि हम स्मार्टफोन को आउटडोर में टेस्ट करते हैं और आज इस वीडियो में Realme 10 Pro Plus 5G का फुल रिव्यू करेंगे इस स्मार्टफोन की हाई बनी थी बाइट डिस्प्ले को ले करके यूँकि इस स्मार्टफोन में आप लोगो 25,000 के अंदर जो करब डिस्प्ले है वो मिलती है तो सारी चीज़ें बताने वाला हूँ कि actual में ये स्मार्टफोन कैसा है आपको buy करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए वीडियो को असान बनाने के लिए हमने इस वीडियो को तीन सेक्शन के अंदर डिवाइड किया है सबसे बहले सेक्शन में हम लोग इस स्मार्टफोन के पॉस्टिव पॉइंट की बात करेंगे दूसरे section में हम लोग इस smartphone के negative point की बात करेंगे and last में जो conclusion है वो आपके साथ discuss करेंगे सबसे बहला positive point है display smartphone में आप लोगो 6.7 inch की full HD AMOLED display मिलती है और ये एक color display है तो display को मैंने indoor और outdoor में test किया है indoor में 750 तक इसकी full brightness है और outdoor में display काफी चरीके से visual है बाकि ये कोई samsung की flagship display नहीं है ये कोई realme ने Chinese man effects से इसको buy किया बढ़ फिर भी display experience काफी कमाल का है wide one open का support मिल जाएगा amazon, netflix, content आप लोग HD में stream कर सकते हो लेकिन YouTube की उपर 4K में वीडियो देखने पर आपकी जो वीडियो वो glitch करती है लेकिन YouTube के में आपका 1080p में भी काम चल जाएगा बाकि ये आप लोगों को display colors काफी बढ़िया देखने को मिलते है AMOLED display ने तो deep black color मिलेंगे और display की brightness, saturation और जो contrast है वो भी realme ने काफी चरीके से adjust किया बाकि इस display के chin bezels भी आपको काफी छोटे मिलते है और realme ने इसको S22 Ultra से भी compare किया था तो S22 Ultra से भी छोटे जो bezels हैं इस display के आपको देखने को मिलेंगे तो display experience और viewing या experience आपको काफी कमाल का मिलेगा लेकिन जहां से display करग हुई है वहाँ पर side से देखने पर आप लोगों को हलकी सी black stone मिलेगी लेकिन सामे से देखने पर ऐसा कोई issue देखने को नहीं मिलता यह कोई major problem नहीं है realme इसको software update से fix कर सकता है और realme कलेम करता है कि display flinkering नहीं करती लेकिन मैंने इसके outdoor testing की and result आपके सामने है आपको थोड़ा वाँ जो flinkering issue है outdoor में वो इस display के अंदर देखने को मिलता है बागे display काफी कमाल की है and जिसको लेकर के hype बने दिस्प्ले को लेकर के तो display realme 10 pro plus 5G के आपको काफी बढ़िया मिलती है next positive points से मैं छोड़ छोड़े points एड़ कर रहा हूँ सबसे वाला fingerprint fingerprint आपको smartphone में in display मिलता है and इसकी speed भी काफी सही है and accuracy भी आपको काफी बढ़िया मिलती है single tap के ओपर unlock हो जाएगा and double tap to wake up double tap को unlock का जो feature है वो भी आपको इस smartphone में मिलता है second है वाई smartphone की vibration motor vibration motor भी realme ने काफी कमाल की smartphone के अंदर use किया and पूरे UI के अंदर realme ने haptic feedback है उसको implement किया है touch करने पर call and करने पर या typing करने पर टक टक का feel है वो आपका आता है तो vibration motor भी आपको smartphone की काफी कमाल की मिलेगी and third positive point है भाई इसके stereo speaker due stereo speakers देखने को मिलेंगे इनकी quality भी आपको काफी बढ़िया मिलती है and 200 volume का जो support है वो आपको मिलेगा यानि की realme 10 pro plus 5G music के अंदर भी जो ultra volume है उसका support करता है पूरी body बनता है इसका design अब आप लोग बोलोगे भाई पूरी body तो plastic है तो उसको positive point में क्यों रखा plastic body होने की बज़े सबसे पहले आपको उसका weight कम मिलेगा 173 gram तक इसका weight है and single hand से आप लोग इसको असानी से use कर सकते हो एक हास से use करने पर कोई भी issue आपको नहीं मिलेगा बाकि आप लोग को पूरी build plastic की मिलेगी है जो side की frame है ये भी आपको plastic की मिलती है ये आपको 3 colors के अंदर available मिलेगा hyperspace, blue and black तो मैं आपको ये ही suggest करूँगा कि आप लोग hyperspace को ignore करके वाकि जो 2 colors blue and black उनको choose करें क्योंकि hyperspace आप लोग गलॉसी back के साथ मिलता है तो touch करने पर आपको fingerpin smudges के ओपर देखेंगे scratches देखने को मिलते हैं लेकिन blue and black आप लोग को अब इसको positive point में क्यों रखा तो out of the box Realme UI 4.0 Android 13 है अगर आप लोग 10-15 मिंट आराम से बैठ करें इतनी भी unwanted application bootware और जो आपके ads है इन सब को बंद कर दोगे manually तो आपको clean UI का जो experience है वो मिलेगा साथ में UI के इंदर 120Hz का refresh rate है वो भी Realme ने काफी थरीके से implement किया आपकी third party application system application सभी 120Hz refresh rate के ओपर अच्छे से work करती है साथ में Realme UI 4.0 Android 13 के साथ काफी modern है काफी सारे customization के features आपको देखने को मिलेंगे आप तो पूरे UI को customize कर सकते हो always on display का support मिलता है icon को आप लोग customize कर सकते हो उपर बैटरी स्टाइल और बैटरी आइकन को कस्टमाइज करने के features भी आपको Realme UI 4.0 में मिलेंगे साथ में आपको Google डायलर देखने को मलता लेकिन आपको replace करके Realme का डालर reuse कर सकते हो मैंने किया है और इसके regarding मैंने dedicated video बना रखा है वो आप लोग चेक आउट कर लेना उस video कर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है साथ में YouTube, Instagram, Twitter, तीनों एप्लिकेशन प्रापर तरीके से 120Hz के उपर वर्क भी करेंगी UI के इंदर ऐसा कोई major lag भी आपको देखने को नहीं मिलता काफी smooth experience है इसमें आप लोग इसकी speed के बारे हैं पता चल जाएगा आप लोग जाकर के checkout कर लेना बाकि अगर आप लोग कोई heavy application ओपन कर दे तो हलका सो gtness है वो आपको UI के अंदर मिलेगा लेकिन ऐसी कोई major दिक्कत नहीं है इनको Realme software update से fix कर सकता है पाकि यही थे इसके positive point अब इसके negative points की बात करते हैं सबसे पहला negative point बनता है network stability smartphone में आपको 5G का support तो मिलता है 5G के साथ आप 4G और 4G plus ही मिलते हैं लेकिन हम लोग 5G को side करते हैं और 4G और 4G plus की बात करें 4G के अंदर network काफी अच्छे हैं लेकिन 4G plus में आपको जो network stability है वो बिल्कुल भी अच्छी देखने को नहीं मिलती इंडोर के अंदर तो मुझे 4G plus के network शो ही नहीं कर रहा था Realme 10 Pro Plus 5G और सेम मैंने जियों के सीम Realme GT2 के अंदर लगाई थी उसी रूम में उसी एरिया में लेकिन मुझे वहाँ पर Realme GT2 में 4G plus का network मिल रहा था जबकि Realme 10 Pro Plus में नहीं मिल रहा था लेकिन आउटओर में ऐसी कोई दिक्कत मुझे major नहीं मिली लेकिन फिर भी Realme को network के ओपर काम करने की जुरुत है ये कोई major problem नहीं है software update से Realme इसको fix कर सकता है next negative point is का processor इसमें आपको MediaTek Dimensity 1080 का processor मिल दा जो एक average and balance प्रोसेसर है अगर आपको कोई भी heavy task करोगे तो ये processor कमजोर पड़ जाता है UI के अंदर आपको lag and gtness महसूस होता है बाकि 5 लाकी आसपास इसके अंदर स्कोर है UFS 2.2 की storage मिलती है तो read and write speed भी आपको average ही मिलेगी तेकिन इस processor करोगे छोटा भाई था MediaTek का Dimensity 920 वो आप लोगो काफी stable और उसके अंदर performance भी आप लोगो काफी बढ़िया मिलती थी next negative point भी आप लोगो प्रोसेसर की बिले सही मिलता है वो रहा gaming में इसमें आप लोग average gameplay कर सकते हो smooth settings के ओपर आप लोगो 55-60 IPS का support मिल जाता है and highest settings के ओपर आप लोगों को 32-35 IPS का support मिलेगा and PUBG and BGMI दोनों के अंदर आपको जो graphic settings बिल्कुत same देखने को मिलती है zero का support भी है and zero proper तरीके से working है कोई भी delay आपको जायरों में देखने को नहीं मिलता लेकिन अगर आप लोग screen recording करोगे तो आपको जो lag issue है वो देखने को मिलेगा gaming में साथ में जो battery draining का issue है वो भी आप लोगों को processor की बज़ा से देखने को मिलेगा अगर realme ने अच्छे जाए इस processor को optimize किया होता तो आपको गेम के अंदर lag भी देखने को नहीं मिलना था और जो battery draining का issue है वो भी आपको gaming में नहीं होना था अच्छे की पॉइंट बनता है इसका camera स्मार्टफोर में आपको realme triple camera का setup मिलेगा जहां पर main camera 108MP का 8MP का ultra wide जो किसी काम का नहीं है और 2MP का ultra wide वो भी किसी काम का नहीं है फ्रंट में आपको section MP की selfie मिलेगी और मैंने realme 10 pro plus 5D का camera test camera review किया है उस वीडियो को आप लोग जाकर के watch कर लें इससे आप लोग को इसके camera quality, clarity, video quality, clarity के बारे भी पता चल जाएगा उस video के लिएक नीचे description में है बाकि आप लोग को video mode के अंदर 4G का support मिल जाएगा और आप लोग को quality है वो भी average देखने को मिलेंगी तो camera section के अंदर भी कोई इतना really major upgrade आपको देखने को नहीं मिलता और अगर आप लोग इसको realme 9 Pro Plus 5G के camera से compare करोगे तो सबसे बड़ा downgrade आपको realme 10 Pro Plus 5G का इसका camera ही मिलेगा वाइस finally आपको इस phone buy करना चाहिए, इसको ignore करना चाहिए यह clear cut मैंने इसके positive points और negative points अपने style में आपके साथ share कर दिये अब अगर आपको फिरी 25 दार के अंदर एक phone चाहिए और आप तो लोग क्यों नहीं realme 10 Pro Plus 5G को ले लें तो यह चीज़े ध्यान में रखना पहली बात यह आपको नहीं gaming phone देखने को मलता ना ही आप लोगो camera phone देखने को मिलेगा इन दोनों चीज़ों को side में रखर के आपको phone चाहिए, multimedia, movies watch करने के लिए normal task के लिए तो आप लोग definitely realme 10 Pro Plus 5G को buy कर सकते हो लेकिन gaming and camera के लिए realme 10 Pro Plus 5G को buy मत करना बागी आप लोग वेट करो Redmi की no toll up series का उसके साथ आपको इनका comparison देखने को जरूर मिलेगा तो फाइनल दोस अतना इस वीडियो में ये था realme 10 Pro Plus 5G का full and final review after 10 days वीडियो पसंदे तो वीडियो को like करना, नीचे आपको लागर का बटन देखने को मिलेगा चैनल को भी सब्सक्राइब करें ना क्यूंकि हम ऐसी वीडियो लाते रहते हैं और यह जितने फोन है अपने पैसों से बाई करता हूं ताकि आप लोग को एक honest review जो है वो देखने को मिल सके हम मेंने के next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक्या